भारत एक युद्धपोत सेवा में लाया है जो परमाणु मिसाइल हमलों को रोक सकता है। यह उपलब्धि हासिल करने वाला भारत दुनिया का पांचवां देश है। Bharat elite club of nuclear missile tracking vessels में शामिल हुआ नामित वीसी ग्यारह हजार एक सौ चौरासी जहाज से समुद्री क्षेत्र में भारत की बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा क्षमता और इलेक्ट्रॉनिक युद्ध में काफी सुधार होने की उम्मीद है। विशेष रूप से, ये जहाज परमाणु मिसाइल हमलों को रोकने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे। यह जहाज किसी भी तरह के परमाणु हमले का सामना कर सकता है। जहाज का संचालन भारतीय तकनीकी खुफिया एनटीआरओ और भारतीय नौसेना द्वारा संयुक्त रूप से किया जाएगा। जहाज में 15,000 टन का विस्थापन है और इसमें तीन अलग अलग गुंबद के आकार के एंटेना हैं, जिसमें सेंसर इलेक्ट्रॉनिक युद्ध प्रणाली शामिल है, जो 24 घंटे के बैलिस्टिक मिसाइल हमलों की पहचान करने और तैयार होने में एक विशेष भूमिका निभाएगा। जहाज में कई सुविधाएँ भी हैं, जिसमें गुप्त समुद्री निगरानी शामिल है। हालाँकि इसे पिछले साल अक्टूबर में एक कमीशन प्राप्त हुआ, लेकिन यह जानकारी अब तक सार्वजनिक नहीं की गई है। एक साल बाद 2021 में यह जानकारी सार्वजनिक की गई। 2014 में वीसी ग्यारह हजार एक सौ चौरासी का निर्माण हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड, विशाखापत्तनम में शुरू हुआ। यह कार्यक्रम राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार और प्रधानमंत्री कार्यालय के सीधे नियंत्रण में रहा है। भारतीय शिपयार्ड में निर्मित सबसे बड़ा जहाज मेक इन इंडिया पहल का हिस्सा है। वर्तमान में संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, रूस और चीन ऐसे चार देश हैं जिनके पास ऐसे जहाज हैं। इस बार भारत सूची में पांचवें स्थान पर अपना स्थान बनाया। तो यह समझ में आता है कि भारत की आत्मसुरक्षा के लिए यह कितना महत्वपूर्ण है। इसी समय चीन और पाकिस्तान के साथ अंतर को बंद करने के लिए भारत ने पर्याप्त शक्ति प्राप्त की है। अब से भारत ने कागज पर पाकिस्तान के परमाणु हमले को रोकने के बराबर हासिल किया है।